नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मीडिया बोल के आज के अंक में हम फिर एक बार चुनाव पर बात करेंगे, जो पिछले छः सात दिनों में जो मुद्दे इस चुनाव प्रचार के दौरान, चुनाव की प्रक्रिया के दौरान उभरे हैं उन पर। और हमारे साथ इस विषय पर बातचीत करने के लिए दो खास मेहमान हैं। हमारे साथ हैं प्रशांत टंडन, वरिष्ठ टीवी पत्रकार, और हमारे साथ हैं योगेन्द्र यादव, जाने माने राजनीतिक विशेषज्ञ, पॉलिटिकल साइंटिस्ट और स्वराज इंडिया नाम की जो पार्टी है उसके अध्यक्ष। आप दोनों का स्वागत है। शुरुआत योगेंद्र हम आपसे करते हैं, क्योंकि आप न केवल लगातार इस चुनाव पर लिख रहे हैं, बोल रहे हैं, बल्कि आपने बहुत सारे क्षेत्रों का दौरा भी किया है। इस चुनाव को आप कैसे देख रहे हैं, एक एक पॉलिटिकल साइंटिस्ट के तौर पे या चुनाव का विश्लेषण लगातार लंबे समय तक करते रहने वाले व्यक्ति के रूप में, खासकर 2014 के चुनाव और इस चुनाव में सियासत और Media दोनों के स्तर पर अगर बहुत संक्षेप में बात कहनी हो आपको, तो कैसे इस चुनाव को देख रहे हैं आप?
उर्मिलेश, ये तो पता नहीं पॉलिटिकल साइंटिस्ट के तौर पे या क्या, जो राजनीति समझता हूँ, अब पिछले जन्म में था पॉलिटिकल साइंटिस्ट, अब तो नहीं हूँ। इस चुनाव की दो तीन बड़ी बात है। पहला तो ये कि इस चुनाव में स्टेक्स जितने ऊंचे हैं, ये चुनाव सिर्फ इसके बारे में नहीं है कि कौन सत्ता में आ जाएगा, कई मायनों में देश का भविष्य इस चुनाव से तय होगा। और अगर पटरी से उतरता है देश तो पटरी से उतरे को दोबारा लाने में बहुत वक्त लगता है। इस मायने में भी बहुत अलग है, विशिष्ट है कि दरअसल ये चुनाव नहीं है। हमें आदत है क्योंकि ये चुनाव की रस्म हो रही है, और क्योंकि रस्म वो सब है, नामांकन है, ये है, वोटिंग होगा, ईवीएम, तो बस हम मान लेते हैं कि रस्म है तो चुनाव ही होगा। लेकिन कई मायनों में ये चुनाव हरण है, ये पोल कैप्चर है, जैसा इस देश ने कभी देखा नहीं है। पहले बूथ कैप्चर हुआ करता था, छोटा गुंडा दो चार बंदूक बंदूक लेके कुछ कैप्चर कर लिया करता था। ये इस वक्त पूरे देश के चुनाव को कैप्चर करने, चुनाव हरण का एक बहुत बड़ा एक कार्रवाई हो रही है, जिसकी रस्म चुनाव जैसी दिखाई देती है। जिसमें जो हो रहा है वो ये कि एक पूरा देश का माइंड वो कैप्चर किया जा रहा है टेलीविज़न के ज़रिए, Media के ज़रिए, विज्ञापन के ज़रिए। सब कुछ बिल्कुल एक आंधी है, जैसे कहते हैं अंधेरे में लठ मार दिया और अब धूल उड़ रही है, अब आपको कुछ पता नहीं लग रहा। जब तक आप धूल उतरेगी तब तक सब कुछ हो चुका होगा। और इसके अलावा जो सब हो रहा है, संस्थाओं का क्षय हो रहा है, चुनाव आयोग जितना मजबूर, जितना दंतहीन इस बार है, वैसा तो कभी था नहीं।
और जो विपक्ष है, विपक्ष पूरी तरह से कुछ हतप्रभ, बौखलाया, कुछ ऐसी मुद्रा में है। तो इसे चुनाव आप परंपरागत अर्थ में कहें तो हम और आप समझ नहीं पाएंगे कि हो क्या रहा है। आज से दो चार साल बाद जब हम पलट के देखेंगे तब हम शायद इसके लिए कोई नया नाम निकालें।
प्रतिपक्ष अगर दयनीय अवस्था में है जैसा आप कह रहे हैं, और मुझे भी कई जगह ऐसा लगता है कि प्रतिपक्ष को जैसा होना चाहिए इस नाजुक चुनाव, इस महत्वपूर्ण चुनाव में, वैसा वैसा नहीं है। तो क्या आपको कहीं से कोई आशा की किरण दिखती है? क्योंकि आप स्वयं कह रहे हैं कि Media जैसे लगता है कि इस पूरे जो कुछ चल रहा है इस चुनाव कैप्चर करने के लिए उसमें Media का एक बड़ा हिस्सा इंस्ट्रूमेंट बना हुआ है। तो अगर इतनी बुरी स्थिति है कि Media, विपक्ष सभी लगभग उस कॉन्निवेंस में है या मिली भगत में है, तो कहाँ आशा की किरण है? क्या जनता में कोई प्रतिपक्ष है या नहीं है, या जनता भी सोई है?
देखिए, अगर ये चुनाव जनता के अनुभव पे हो गए, अगर ये चुनाव जनता के पाँच साल के मूल्यांकन और सही मुद्दों पे हो गए, मसलन किसान के सवाल पे, बेरोजगारी के सवाल पे, महिला की सुरक्षा के सवाल पे, एक व्यापारी की जो ज़िंदगी के सवाल हैं, तब इस सरकार के लिए गति नहीं है। असली समस्या ये है ना इस सरकार की कि अगर ये चुनाव सही मुद्दों पे हो जाएं तो BJP का हारना तय है।
लेकिन अब तो देखिए आधा चुनाव खत्म हो गया है। अब तक जिन राज्यों में आप घूमे हैं, आपको क्या जनता का मूड लगता है? क्या इस तरह की बात है जैसा आप सोच रहे हैं?
जनता में अनईज था, है। सवाल ये है कि वो अनईज क्या वोट में अभिव्यक्त होगा, उसकी अभी कोई भविष्यवाणी करना बेकार होगा। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यही है कि जनता में जो अनईज है, जो मोहभंग हुआ था, जो नाराजगी थी, गुस्सा भी कई मायनों में था, क्या वो गुस्सा, नाराजगी मतदान बूथ तक जाते जाते वोट की शक्ल लेगी, उसके बारे में सुनिश्चित हम नहीं हो सकते। और यही बहुत बड़ा सवाल है।
एक सवाल और, फिर हम प्रशांत पर जाएंगे। आ, आ, इस चुनाव की जब शुरुआत हुई थी तो आपको याद होगा कि सबसे अधिक जो मुद्दे थे 2014 से बिल्कुल अलग, कि इसमें विकास का मुद्दा नहीं है, इसमें भ्रष्टाचार का मुद्दा नहीं है, काला धन का मुद्दा नहीं है, इसमें बालाकोट आ गया तुरंत, पुलवामा आ गया, शहादत आ गई, सुरक्षा बल आ गए, देश की सरहद को सुरक्षित रखने का मुद्दा आ गया, और इसी नाम पर देश के सर्वोच्च जो कार्यकारी पद पर बैठे नेता हैं वो और उनकी पार्टी के सभी लोग, उन्होंने अपील करनी शुरू की कि लोग इस आधार पर वोट दें। लातूर की रैली उसका सबसे बड़ा प्रमाण है। फिर पाटन में रैली में प्रधानमंत्री जी ने स्वयं ये सब बातें कही, जो चुनाव आयोग में पेंडिंग भी है वो इशू।
तो ये सब चल रहा था, अभी भी चल रहा है, लेकिन पिछले दो तीन दिनों से बड़ी आश्चर्यजनक घटना है कि उन मुद्दों को भी थोड़ा सा किनारे करके और जात के सवाल अचानक उठ गए। अगर आप हिंदी हार्टलैंड, हिंदी हृदय स्थल जो कहा जाता है यूपी बिहार, वहाँ के अखबारों को देखें, वहाँ की जो सोशल Media में एक्टिव लड़के हैं वहाँ की देखें, तो लगातार ये सवाल उठ रहा है। स्वयं प्रधानमंत्री जी, उनकी पार्टी के लोग उनके पिछड़ा होने को लेकर, उनके अति पिछड़ा होने को लेकर बात कर रहे हैं। प्रतिपक्ष जो है वो कह रहा है कि नकली ओबीसी हैं या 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 बिल्कुल झूठी बात यह है, अगर हैं भी तो वो अगड़ों की बात कर रहे हैं, अगड़ों के लिए काम कर रहे हैं। ये जो सवाल जात का उठा है, ये कहाँ से और क्यों उठा है?
आपने जो पहली बात की बालाकोट वगैरह की, तो देखिए चुनाव हरण मैं इसी को तो कहता हूँ। एग्जाम से जस्ट पहले सिलेबस बदल दिया। जो असली सवाल उठ रहे थे बेरोजगारी का, किसान का, उन सब सवालों को दरकिनार करके वो किया गया। दिक्कत ये है कि प्रतिपक्ष में ये क्षमता नहीं है, सोच नहीं है, साधन भी नहीं है कि वो इसका जवाब दे सके। तो एजेंडा BJP सेट करती है, प्रतिपक्ष उसके पीछे पीछे चलता है उसको विरोध करते हुए। यही बात ही जाति वाले सवाल पे है। पहले दो तीन फेज में BJP को इसकी आवश्यकता नहीं थी क्योंकि तब बालाकोट से काम चल रहा था। अब आखिरी दो फेज जो आ रहे हैं ये उत्तर प्रदेश के हैं, बिहार के हैं, ऐसे इलाकों और राजस्थान, मध्य प्रदेश जहां उत्तर भारत में जातीय गणित है, वहां पे वो एक नया खेल खेल रहे हैं। हो सकता है उसके अगले फेज में बिल्कुल शुद्ध और स्थूल और बहुत ही नंगे तरीके से हिंदू मुसलमान का कार्ड खेला जाएगा, जो पहले भी खेला जा चुका है। मतलब चुनाव को ले दे के जो जवाब दो हिसाब दो का अवसर होना चाहिए, उसके अलावा बाकी सब चीज़ों के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। मुझे जो दिखाई नहीं देता विपक्ष में आज, ना तो कोई मैसेज दिखाई देता बड़ा, ना कोई मैसेंजर दिखाई देता। अब जब मैसेज नहीं है, मैसेंजर नहीं है, आप बार बार जो वो कह रहे हैं उस पर पलटवार कर रहे हैं, उसका कितना असर होगा कहना कठिन है। उम्मीद ले दे के ये रहती है कि एक औसत व्यक्ति देख रहा है, एक आम आदमी, एक आम औरत देख रही है, उसे भी समझ है कि क्या खेल हो रहा है। क्या वो अपनी समझ का इस्तेमाल करते हुए इस सारे धुंध को काट पाएंगे? कभी-कभी मुझे लगता है कि हाँ, ये शायद संभव होगा। कभी-कभी लगता है कि एक आम आदमी से हम ज़रूरत से ज़्यादा उम्मीद कर रहे हैं।
क्या आपको प्रशांत लग रहा है जो योगेंद्र कह रहे हैं कि इस मोड़ पर आम आदमी से कुछ ज़्यादा उम्मीद क्या की जा सकती है इस चुनाव में? और दूसरी बात एक और जो आपकी राय जानना चाहूँगा अपने दर्शकों के लिए कि बालाकोट, पुलवामा, आतंक, शहादत वगैरह वगैरह ये इश्यूज़ हैं, लेकिन हिंदी जो हृदय स्थल माने जाने वाले राज्य हैं, यहाँ अचानक जात का सवाल फिर खड़ा हो गया। दो दिन से बिहार के अखबारों में, उत्तर प्रदेश के भी, खासकर पूर्वांचल के इलाकों में जो एडिशंस हैं, लगातार ओबीसी, नॉन ओबीसी ये सब चल रहा है। ये क्या मामला है? इन दोनों पर आपकी राय।
ठीक है, तो मैं तो योगेंद्र जी की बात को आगे बढ़ाऊंगा कि इस वक्त ओपिनियन को, यानी जो राय शुमारी है देश में, अगर चुनाव के ज़रिए वो हो रही है, उसको कॉरपोरेट ताकत से हाईजैक करने का पूरी कोशिश हो रही है। तेईस मई को पता चलेगा कि कोशिश कामयाब हुई कि नहीं हुई। इस बार के चुनाव अच्छा ये मेरा तो इस पे मानना है कि जो जो मुसलसल हमारे देश में जो चुनाव सुधार हुए, वो छोटी पार्टियों और इंडिपेंडेंस और कम रिसोर्सेज वाली पार्टियों के विरुद्ध हुए। और और धीमे धीमे वो टू पार्टी सिस्टम की तरफ, वो corporate supported two party system की तरफ चुनाव को ले जाया गया। इस चुनाव में उसमें एक नया प्लेयर सामने आ गया है, वो Media है। और ये बड़ी ख़तरनाक स्थिति है कि अगर इस देश का कॉरपोरेट Media पे कब्जा करके वो किसी को भी प्राइम मिनिस्टर बना सकता है। उसकी कंसर्न्स जो है वो देश का वेलफेयर नहीं है, उसकी कंसर्न्स जो है वो समाज को आगे ले जाना नहीं है, उसकी कंसर्न्स नेशनल सिक्योरिटी भी नहीं है, उसकी कंसर्न सिर्फ और सिर्फ अपनी बैलेंस शीट्स हैं या प्रॉफिट मेकिंग है, उसकी बहुत ज़्यादा कंसर्न नहीं। और हमारे देश का उद्योगपति तो आप देखिएगा कि बहुत सारे सामाजिक और आर्थिक और तमाम तरीके के राष्ट्रीय मुद्दों पर लगभग शांत होता है। विदेशों में आप जाइएगा तो बहुत से उद्योगपति बहुत सारी चीज़ों पर राय देते हैं। दूसरी बात, मैं Media पे आता हूँ कि Media अब लगभग पार्टी बन चुका है और उसमें दो तीन चार मुझे बड़ी अखरने वाली चीज़ें हैं। एक तो पूरा Media आप देखिएगा, हिंदुस्तान बहुत बड़ा है, हमारे यहाँ तमाम भाषाएं हैं, तमाम तरीके के पॉलिटिकल इक्वेशंस हैं, और जो सरकार भी बनने वाली है तेईस मई के बाद, आप देखिएगा उसमें गैर हिंदी भाषी राज्यों का, यानी फेडरल जो हमारी Politics है, उसकी बहुत बड़ी स्टेक होल्डिंग होने वाली है, जिस तरीके के इंडिकेशंस हमको अभी मिल रहे हैं। और इस समय समय पर देश की जनता ये एक्सपेरिमेंट करती रही है। लेकिन अगर आप Media की कवरेज को देखेंगे तो लगेगा कि चुनाव सिर्फ और सिर्फ यूपी, बिहार और उत्तर भारत में हो रहा है। तमिलनाडु की, नॉर्थ ईस्ट की, महाराष्ट्र की खबरें आप देखिए कि वहाँ राज ठाकरे एक नॉन प्लेयर और वो काफ़ी उन्होंने हंगामा <laughs> मचाया हुआ है और उस तरीके से उनकी तो बहुत सारी कवरेज जो है वो डिसप्रोपोर्शनेट है। अब जैसे एक और मैं पॉइंट आखिरी दे दूं आपको कि एक सेकुलर Media भी हमारे यहाँ पैदा हुआ जो मेनली डिजिटल में है, और मैं बड़ा आश्चर्यचकित था जब मैं बेगूसराय की कवरेज देख रहा था तो बेगू लग रहा है कि बिहार में सिर्फ बेगूसराय में ही चुनाव हो रहा है और वो वो उसमें भी तीसरा कैंडिडेट भी वहाँ आरजेडी का है जिसकी बराबर लेजिटिमेसी है। वो पिछले चुनाव में तीन लाख सत्तर हज़ार वोट पाए थे। तो एक वहाँ पे निश्चित तौर पे एक ट्रायंगुलर फाइट है, लेकिन इस सेकुलर Media ने वो ट्रायंगुलर फाइट भी नहीं दिखाई मुझे।
प्रशांत, आप चूँकि टेलीविज़न में आपका लंबा अनुभव है, मैं एक ज़रूर एक सवाल आपसे अपने दर्शकों के लिए करना चाहूँगा, क्योंकि लोग जानना चाहते हैं, वो ये कि इस पूरे चुनाव के दौरान माननीय प्रधानमंत्री जी के अनेक इंटरव्यूज आए हैं, अगर उनको इंटरव्यू कहें, क्योंकि लोग कह रहे हैं इंटरव्यू टीवी वाले, तो हम भी थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं, लेकिन ये इंटरव्यूज़ प्रधानमंत्री जी के पूरे पाँच साल में अगर आप देखेंगे तो ऐसे इंटरव्यू नहीं आते थे। वैसे भी इंटरव्यू नहीं देते, कभी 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 मन की बात कर लेते हैं पत्रकारों से भी, मन की बात तो रेडियो पर हमेशा करते हैं, लेकिन पत्रकारों से मन की बात करते हैं कभी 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 कभी। लेकिन ये ताबड़तोड़ जो इंटरव्यू है, हर चैनल को एक इंटरव्यू, कुछ एक अखबारों को भी, तो लेकिन विपक्ष में कोई ऐसा बड़ा नेता नहीं दिखता, जबकि रीजनल लेवल पर इतने बड़े प्लेयर्स हैं, महत्वपूर्ण उनका किरदार है, लेकिन और किसी का नेशनल लेवल पर इंटरव्यू इस तरह से नहीं आ रहा है जिस तरह माननीय प्रधानमंत्री जी का एक ही रंग में रंगा हुआ इंटरव्यू आ रहा है। इसको कैसे देखते हैं Media के इस रोल को?
देखिए, तो Media की चॉइस है कि किसका इंटरव्यू वो कोशिश करता है नहीं करता है, और मेरे ख्याल से कोशिश नहीं की गई होगी। और कुछ इंटरव्यूज़ राज ठाकरे के ज़रूर मुझे दिखाई दिए सभी चैनलों पे, और एक ही फ्रेम में एक ही सेटअप में दिखाई दिए, और वो भी लगता कि कोई एक रणनीति के तहत लिए गए इंटरव्यू थे। लेकिन जो प्रधानमंत्री का सवा घंटे का इंटरव्यू है, उसमें अगर आप एक खबर नवीस की तरह हेडलाइन निकालने जाएंगे तो आपको हेडलाइन यही मिलेगी कि प्रधानमंत्री ने फला टीवी चैनल को इंटरव्यू दिया। यानी उसके अंदर से हेडलाइन, जब आप प्रधानमंत्री का इंटरव्यू ले रहे हैं, और प्रधानमंत्री का इंटरव्यू लेना और प्रधानमंत्री को इंटरव्यू देना दोनों बहुत महत्वपूर्ण इवेंट है, क्योंकि प्रधानमंत्री भले चुनाव के दौरान इंटरव्यू दे रहा हो, सारे दूतावासों की निगाह उस पर होती है, तमाम दुनिया भर के राजनयिकों की निगाह उस पर होती है, पॉलिसी से जुड़े हुए लोगों की निगाह होती है, इंडस्ट्रियल हाउसेस की होती है, इंडस्ट्रियल हाउसेस के थिंक टैंक की निगाह होती है। तो प्रधानमंत्री का बोला हुआ एक एक शब्द आगे का रोड मैप बताता है, पीछे की नीतियों के बारे में कुछ जानकारी देता है। और इंटरव्यू लेने वाले का, हम लोगों ने भी बहुत सारे इंटरव्यू आपने भी किए हैं, हमने भी किए हैं ऐसे बहुत सारे इंटरव्यू। हमेशा चुनौती क्या होती कि कोई चीज़ अभी तक नहीं आई है, प्रधानमंत्री से ऐसा कुछ कहलवा लें जो पब्लिक डोमेन में नहीं है। मैंने वो इंटरव्यू देखे, मुझे ऐसी कोई चाहत लगी नहीं है, बल्कि विपक्ष के कंधों पर सवाल दागे गए कि विपक्ष ये जानना चाहता है आपसे, विपक्ष का आरोप ये है।
बल्कि उसमें एक नई बात भी मैंने देखी कि प्रधानमंत्री जी एंकर्स जो इंटरव्यू ले रहे हैं, वो एंकर्स हैं बेसिकली, वो सबकी खूब तारीफ किए जा रहे हैं। लेकिन योगेंद्र, हम आपसे एक सवाल और जानना चाहते हैं कि या या प्लीज
इसमें एक चीज़ मैं सिर्फ कहना चाह रहा था इस सब के बारे में। देखिए, BJP जिस तरह से कम्युनिकेशन को मैनेज कर रही है और बाकी लोग जो कर रहे हैं, उसमें ज़मीन आसमान का अंतर है। आप देखिए, जब हम लोग पढ़ा करते थे दसवीं बारहवीं में, हम भी इम्तिहान वगैरह दिया करते थे, तब क्या होता था, टेक्स्ट बुक पढ़ ली, पढ़ अखबार किताब पढ़ ली या इम्तिहान देने जा रहा हूँ। दूसरा, आजकल बच्चे देते हैं कोचिंग, उसमें जाते हैं, छः नंबर का मैप आएगा, फलां डेढ़ नंबर यहाँ से आएगा, वो आएगा, इतने मिनट मैनेज करना है।
उस जमाने, हमारे ज़माने की पढ़ाई और आज की कोचिंग इंस्टीट्यूट में जो अंतर है, वही BJP और बाकी पार्टियों में अंतर है। ये जो इंटरव्यू हो रहे हैं, ये इंटरव्यू नहीं है, ये सीधे सीधे चुनाव प्रचार है। चुनाव प्रचार बेसिकली ये सुनिश्चित करना है, वो क्या कहते हैं, क्या नहीं कहते, इससे ना प्रधानमंत्री को मतलब है, ना उस चैनल को कोई मतलब है। मतलब इससे है कि प्रधानमंत्री का चेहरा दिखाई दे, छाया रहे, इस देश में वो हैं और कोई नहीं है। ये साबित हो गया, वोट आ गए, बाकी चैनल वैनल देखते रहेंगे, क्या फर्क पड़ता है इससे।
योगेंद्र, अपने राजनीतिक इस कार्यकर्ता वाले अवतार से पहले आप चुनाव के एक बहुत गंभीर पर्यवेक्षक रहे हैं और विश्लेषण और सेफोलॉजी सब में आपने काम किया। एक अभी हिंदी में आमतौर पे पत्रकारिता की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है, लेकिन कभी-कभी कुछ अच्छे प्रयोग होते हैं तो हम जैसे पत्रकार उसको ये देखे बगैर कि कौन कर रहा है अप्रिसिएट करते हैं। अभी एक अखबार ने, दैनिक भास्कर, उसने एक बड़ा दिलचस्प सर्वे किया है, हो सकता है आपने देखा हो। <clears throat> उसमें आशीष नंदी और एक टीवी के संपादक को भी रहे हैं एन के सिंह, इन दोनों को उसने अपने पाठकों से जो सर, सवाल पूछे थे उसकी पूरी फहरिस्त उनको दी और कहा कि इस पर विश्लेषण कीजिए। तो 16,824 लोगों ने, सॉरी सवाल आए कुल मिलाकर 16,824 पाठकों से दैनिक भास्कर दफ्तर में, और ये 18 विषय पर हैं। सबसे ज़्यादा सवाल जो आए वो मोदी जी से आए, क्योंकि वो देश के प्रधानमंत्री हैं, पाँच हज़ार तीन सौ उनतालीस सवाल। और ये सवाल दरअसल भास्कर ने सिर्फ दो ही लोगों के लिए मांगे थे, एक जो प्रधानमंत्री हैं और दूसरे जो उनके मुख्य सत्ता के दावेदार हैं उनके विपक्ष में, वो राहुल गांधी। उन्होंने मान लिया अखबार ने कि दो ही हैं, तीसरे को नहीं जगह दी। लेकिन राहुल गांधी को जो सवाल आए वो दो हज़ार पाँच सौ छिहत्तर सवाल आए। अब इसके आधार पर जो इन दोनों ने विश्लेषण किया वो पाया कि सवालों में सबसे जो लोकप्रिय विषय हैं वो मैं क्रम से गिनाता हूँ। वो क्रम से है न्याय, दूसरा न्याय जो योजना, दूसरा है रोजगार, तीसरा है करप्शन, चौथा है शिक्षा और पांचवा है गरीबी। दिलचस्प बात यह है कि पाठकों ने प्रधानमंत्री से जो सबसे अधिक सवाल पूछा उसकी भी संख्या आपको मैं बता सकता हूं, वो था दो करोड़ नौकरियों के वादे का क्या हुआ प्रधानमंत्री जी, ये सबसे अधिक सवाल पूछा गया और ये सैकड़ों लोगों ने ऐसा सवाल पूछा। तो इस पूरी चुनाव की प्रक्रिया में ये सवाल गायब है, खासकर Media डेलिब्रेशंस में, Media के विमर्श में। कैसे देखते हैं इस पूरे पहलू को, क्योंकि ये तो Media ने ही सामने लाया है और Media में प्रिंट हो चाहे विजुअल हो, दोनों के लिए ये मुद्दे नहीं हैं इस चुनाव में। पुलवामा है, आतंक है, ये है, वो है, रैलियां हैं, रोड शोज हैं, गंगा है, भगवान है, प्रज्ञा जी हैं, वगैरह वगैरह। तो कैसे देखते हैं?
आ, मैं इस सर्वेक्षण को बहुत ध्यान से तब देख नहीं पाया क्योंकि मैं खुद बहुत घूमता रहा हूँ देश भर में, लेकिन जो आपने बताया उससे मुझे हैरानी बिल्कुल नहीं है, क्योंकि जब जब चुनाव के सर्वेक्षण भी हुए हैं गंभीर, जैसे सी एस डी एस का सर्वेक्षण देखिए, जिससे अब मेरा कोई ताल्लुक नहीं है, हर सर्वेक्षण बता रहा है कि इस देश के लोगों की चिंता नंबर वन बेरोजगारी है।
जी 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 जी, लेकिन जो ब्यौरे मैंने आपको दिए,
हर सर्वेक्षण में कोई मतलब जो मोदी जी की तारीफ करने वाले सर्वे हैं वो भी ये मानते हैं, उनके खिलाफ जो हैं वो भी मानते हैं, लेकिन वो हमारी चुनाव की चर्चा में नहीं है। BJP के मैनिफेस्टो में एक इस शब्द बेरोजगारी का जिक्र नहीं है और पूरी चुनाव की चर्चा, और ये जो सारा जिसे मैं चुनाव हरण कह रहा हूं, ये है किस लिए? ये इसलिए है ताकि इन दो बड़े सवालों का, बेरोजगारी देश में पिछले 50 साल की सबसे बुरी अवस्था आज है। आज एक बहुत इंपॉर्टेंट सर्वे इस पे आने भी वाला है बेरोजगारी के ऊपर, किसान की अवस्था जिसमें बहुत बेहद खराब अवस्था है। इन दो बड़े सवालों को बाजू में रख के इस देश में चुनाव हो जाए, उसके परिणाम आ जाए, उसकी जुगाड़, उसकी व्यवस्था कैसे की जाए, यही हो रहा है। और दुर्भाग्यवश Media इस जुगाड़ का बहुत बड़ा और महत्वपूर्ण, बहुत एक महत्वपूर्ण अंग बन गया है।
योगेंद्र, आपने Election Commision के बारे में भी अपनी टिप्पणी अभी की है, हम रिपीट नहीं करना चाहते उसी पहलू को, लेकिन एक बड़ा सवाल उठ रहा है कि Congress पार्टी जो मुख्य विपक्षी दल है वो सुप्रीम कोर्ट में भी गई है आज, और ये सवाल उठाया जा रहा है कि अड़तालीस घंटे या बहत्तर घंटे के लिए कुछ लोगों पर पाबंदी लगी चुनाव आचार संहिता के वायलेशन के कारण, लेकिन चुनाव आयोग ने बड़े लोग, जिसमें प्रधानमंत्री जी भी आते हैं, जिनके बारे में स्वयं आचार संहिता का उल्लंघन का मामला है, बहुत सारे पिटिशंस हैं, पिटिशंस इंडिपेंडेंट लोगों की तरफ से भी हैं, चुनाव आयोग में कोई फैसला नहीं हुआ। हमने देखा नमो टीवी के बारे में भी कोई फैसला नहीं। तो आ, इस चुनाव में निर्वाचन आयोग, जैसा आप स्वयं कह रहे हैं कि बेहद खराब भूमिका में है, उसके तमाम उसके अधीन काम करने वाले लोग जो आज रिटायर्ड हैं वो भी ये बात कह रहे हैं। तो आखिर जब अंपायर ही इस कदर है तो इस चुनाव की निष्पक्षता, पारदर्शिता को लेकर अगर Media में सवाल नहीं उठ रहा है, खासकर चैनलों पर जो सबसे ज़्यादा जिनकी रीच है, तो क्या देखते हैं इस डेमोक्रेसी का?
इन्हीं सब चीज़ों को मैं पोल कैप्चर बताता हूँ। इसके अलग-अलग अंग हैं। BJP इसकी एक भूमिका अदा कर रही है, चुनाव आयोग इसका एक दूसरा पुर्जा है, Media इसका तीसरा पुर्जा है। कुल मिला के जो गति है, देखिए चुनाव आयोग कर क्या रहा है, सांड आपकी आंख के सामने से गुजर रहा है और आप मक्खी मारने में व्यस्त हैं। ये खेल हो रहा है इस वक्त यहाँ पे।
आप प्रशांत कैसे देखते हैं इस पूरे पहलू को चुनाव आयोग के? ये कितना सीरियस आपको लग रहा है डेमोक्रेसी के हिसाब से?
देखिए देखिए चुनाव आयोग पे जो सवाल उठ रहे हैं वो तो बहुत ही चिंताजनक सवाल हैं। और ईवीएम का एक मसला ले लें आप, पाँच साल से पाँच साल से एक मामला उठ रहा है।
नहीं, ईवीएम पर फिलहाल छोड़ दीजिए, वो उस पर बहुत विवाद हुआ है और अभी भी है, लेकिन हम Election Commision जो इस इन वायलेशंस पर जो बिल्कुल खामोश है, जो एक तरह से लगता है कि उसकी मिली भगत है, मैं ये ये कड़ा शब्द जानबूझकर यूज कर रहा हूं और कोई अन्याय नहीं कर रहा हूं।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल। और वो वो केवल एक सरकार के एक महकमे की तरह काम कर रहा है।
एग्जैक्टली।
और मेरी राय ये है कि दो इश्यूज़ पे, इंस्टीट्यूशंस का जो है वो गिरावट आई है मोदी सरकार के दौरान और काफ़ी ज़्यादा आई है और पहले से ये प्रक्रिया चल रही थी और ज़्यादा बढ़ गई। लेकिन दो इश्यूज़ पे Media की ownership, cross media ownership, vertical ownership, इन पे बहुत सारी पीछे काम हुए हैं। इसको बहुत गहन तरीके से सोचना पड़ेगा, Media के अंदर की संरचना और चुनाव आयोग की स्ट्रक्चर्स और अपॉइंटमेंट कैसे। आप सीबीआई का डायरेक्टर तो लीडर अपोजिशन और सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को लेते हैं, लेकिन इलेक्शन कमिश्नर सरकार बना देती है।
सरकार केवल तो आपको क्या लगता है कि Election Commision के इन पहलुओं पर चूंकि Media एक इंडिपेंडेंट अपना ऑब्जर्वेशन नहीं दे रहा है या वॉचडॉग की भूमिका नहीं निभा रहा है, तो क्या Election Commision इस वजह से भी आ, बिल्कुल सत्ता पक्ष के साथ खड़ा होने का आ, में कोई शर्मा नहीं रहा है, कोई कोई उसको डर नहीं लग रहा है, क्योंकि Media में उसके खिलाफ या उस पर कुछ क्रिटिकल कमेंट्स नहीं आ रहे हैं, सिवाय योगेंद्र या इस तरह के दो चार लोग बोल रहे हैं और सब लोग खामोश हैं।
तो जो डेमोक्रेसी का सेफ्टी वॉल्व है Media, वही अगर सेफ्टी वॉल्व अगर काम नहीं करेगा तो फिर कोई भी इंस्टीट्यूशन नहीं काम करेगा। तो अभी तो ये लग रहा है कि जो सेफ्टी वॉल्व ही काम नहीं कर रहा है और इसलिए इलेक्शन, आपने सही कहा कि Election Commision उसका फ़ायदा उठा रहा है, क्योंकि Election Commision की अपनी अगर जो है कंसाइंस कीपर ही जो है अगर वो चुप है तो फिर अब तो बचे ही क्या फिर।
चलते चलते योगेंद्र, हम आपके एक खास स्टैंड पर आपकी राय समझना चाहते हैं, क्योंकि Media में इसकी चर्चा हुई है, और वो ये कि आपने <clears throat> दिल्ली में नोटा का आपने कहा, लोगों से अपील की कि नोटा का लोग इस्तेमाल करें। इतने आप स्वयं इस इलेक्शन को इतना क्रूशियल मान रहे हैं डेमोक्रेसी के हिसाब से, भारत के राजनीतिक भविष्य के हिसाब से, लेकिन आप नोटा की बात कर रहे हैं देश की राजधानी में, लेकिन बेगूसराय में आप वोटा की बात कर रहे हैं कि वहाँ वोट होना चाहिए या देश के दूसरे हलकों में। तो ये जो बहुत संक्षेप में कि ये क्यों, ये ये क्यों विरोधाभास है आपकी इस स्टैंड में?
कोई विरोधाभास नहीं है। BJP चुनाव में हारनी चाहिए, महागठबंधन के साथ हम नहीं जाना चाहते।
नहीं, ये तो आपकी पॉलिटिकल राय है, मैं तो Media के हिसाब से पूछ रहा हूँ।
और हाँ, मैं केवल इतना कह रहा हूँ, उसी के हिसाब से बता रहा हूँ कि जहाँ जहाँ हमें कोई भी सार्थक विकल्प दिखाई देता है हम उसका खुल के समर्थन करते हैं। जहाँ सार्थक विकल्प नहीं है वहाँ हमने केवल इतना कहा है कि आप तीनों पार्टियों से सवाल पूछिए, कड़े सवाल पूछिए, और अगर कोई पार्टी या कोई भी उम्मीदवार उसका जवाब न दे सके तो नोटा का हथियार भी उपलब्ध है लोगों को, पार्टियों को सबक सिखाने के लिए। एक आखिरी बात कहना चाहता हूं Media के बारे में। अब तक हमारी आदत है सोचने की कि media is part of the solution, और हम कहते हैं पूरा नहीं कर रहा। अब हम सोचना शुरू करें media is part of the problem.
Is part of the problem. तो media is part of the problem, लेकिन नोटा पर चलते चलते फिर क्या आज के इस क्रूशियल, इतने चैलेंजिंग या इतनी विचित्र जो परिस्थिति पैदा हो गई है देश के भविष्य को लेकर, डेमोक्रेसी को लेकर, जिसको सभी लोग मान रहे हैं, क्या उसमें नोटा आपको लगता है किसी स्तर पर कोई विकल्प है?
मैं तो नोटा के पक्ष में बिल्कुल नहीं हूँ। कोई ना कोई राय, कोई ना कोई राय आनी चाहिए। कोई तो नोटा तो संसद में नहीं जाएगा, तो कोई ना कोई राय तो आनी चाहिए, कोई एक्स पार्टी हो या वो वाई पार्टी हो। दूसरी की जो योगेंद्र जी कह रहे थे कि विपक्ष के पास अपने कम्युनिकेशन के अच्छे चैनल्स नहीं है या उनको वो कम्युनिकेट नहीं कर पा रहे हैं, और BJP बहुत अच्छा कम्युनिकेट कर पाती है। देखिए, इसको हमारी समय कम है, वरना हम छोटा सा डिस्कस कर लेते हैं इस पर कि हमको अपनी सामाजिक संरचना देखनी होगी और सामाजिक जो पायदान है वो देखनी होगी, किस तरीके का हमारा जो इंटेलेक्चुअल क्लास है वो किस क्लास से आ रहा है और वही उसी का वर्चस्व Media में है।
हाँ बिल्कुल संक्षेप में, बिल्कुल।
तो वो और BJP इस वक्त तमाम अलग सामाजिक कारणों से एक साथ एक एक पैनल पे आ गए हैं, एक पेज पर आ गए हैं।
तो Media क्या योगेंद्र जो ये कह रहे हैं कि Media ने अगर फेल किया है देश की जनता या देश के भविष्य को लेकर, तो क्या बौद्धिक समाज जो है, एकेडमिशियंस जिसमें लेखक, बुद्धिजीवी, सबकी बात मैं कर रहा हूँ, क्या वो भी फेल कर रहे हैं? क्या वो एक छोटे से दायरे में केवल सोच रहे हैं और आगे नहीं जा पा रहे हैं, चीज़ें नहीं समझ पा रहे हैं कि इतनी चीज़ें ख़राब क्यों हुई हैं, सबके अपने अपने बौद्धिक लोक हैं और उस बौद्धिक लोक को तोड़ नहीं पा रहे हैं?
हमारे बौद्धिक समाज की स्थिति आज वही है जो अमेरिका में ट्रंप विरोधियों की है। वो हर अमेरिका के किसी बुद्धिजीवी से कहिए वो कहता है हाय हाय ट्रंप जैसा आदमी तो, ऐसा लीचड़ आदमी तो देखा नहीं दुनिया में कहीं। लेकिन उनकी समाज में कोई सुनता नहीं है। दिक्कत हमारे बुद्धिजीवियों की ये नहीं है कि वो मोदी समर्थक हो गए। इस देश का कोई अच्छा पत्रकार, अच्छा कवि, लेखक मोदी समर्थक नहीं बना है, लेकिन हम समाज से, उसकी भाषा से, उसके मुहावरे से, उसके संस्कार से इतना कटे हुए हैं कि समाज पर कोई असर नहीं होता।
या लेखक।
ये सबसे बड़ी हमारी कमजोरी है, खासतौर पे इस देश के प्रगतिशील, उदार मना और इस देश के संविधान मना जो बुद्धिजीवी हैं, उन्हें वापस जनता से, उसकी भाषा से जुड़ना होगा। ये सबसे बड़ी चुनौती।
आई थिंक योगेंद्र की इसी टिप्पणी के साथ हम अपनी आज की चर्चा का समापन कर सकते हैं कि इस देश के, चाहे वो पत्रकार हों, मालिकानों की बात मैं नहीं कह रहा हूँ, प्रतिष्ठानों की बात मैं नहीं कह रहा हूँ, लेकिन जो पत्रकार हैं, बुद्धिजीवी हैं, लेखक हैं, एकेडमिशियन हैं, शायद बिल्कुल सही है कि वो ऐसा नहीं है कि मौजूदा सत्ता प्रतिष्ठान से जुड़े हैं या उसके समर्थक हैं। कोई भी विवेक रखने वाला व्यक्ति, कोई भी ऐसा व्यक्ति जो इस देश को बेहतर खुशहाल डेमोक्रेसी बनाना चाहता है, वो इस तरह की बात सोचेगा, समर्थन की बात। लेकिन ज़रूर कहीं ना कहीं कोई समस्या है कि वो इस पहलू को नहीं समझ पा रहे हैं कि विकल्प या वैकल्पिक राजनीतिक संस्कृति कहाँ से पैदा होगी, वो मूल्य कहाँ से पैदा होंगे, क्योंकि जनता का मिजाज, जनता की भाषा, जनता के मुहावरे से शायद वो दूर है और ये दूरी कैसे पटेगी ये उनको नहीं मालूम है। इस देश के बौद्धिक जगत को वाकई नहीं मालूम है, क्योंकि बौद्धिकता का भी एक कुलीन तंत्र है अपने मुल्क में, और वो जो कुलीन तंत्र है जनता के उस सबाल्टर्न या वो जो हाशिए के जो लोग हैं उनकी संस्कृति से शायद दूर है।
और यही कारण है कि जो मौजूदा सत्ता पक्ष के संचालक हैं, वो इस पहलू को बखूबी समझ रहे हैं और वो उन इलाकों तक, उन हलकों तक, उन लोगों तक अपनी तमाम जनविरोधी सोच के साथ पहुँच रहे हैं जो उसी जनता के लिए खतरनाक है जिन तक पहुंचकर वो अपनी बात पहुँचा रहे हैं और कर रहे हैं। इन्हीं शब्दों के साथ आप दोनों का बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, नमस्कार, अब आदाब।
The Wire के और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। स्वतंत्र पत्रकारिता की आर्थिक मदद करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएँ और अपनी राशि चुनें।